नमुश्कार देक्छेने विपी आनुंद अपनोदी शांगे अमी कुशुमीता शुरु कोरछी बांगलाशीखा क्लास्रूम रोधे दिनेर मोतो घोडीर कांटा बोर्ची शकल दोष्टा आर आमरा चलेशेची बांगलाशीखा क्लास्रूम लिए तो अबरा जानों आजके अमदेर आलोचनार बिशाइ इंगलिश आर नबों एबं दादोस्ट्रनी दोजनेर जोनने इंगलिश वॉइस प्रोसेस र्यृतिंग आमरा आजके नबों स्रनीर जोनना अलोचना कोरवार विलियम शेक्सपियररेर शालाई कंपेर दी एईनी आमरा शिखाक अमीद भाटा चार जो आपना दी शकुल कीश आगोतो जाने आड अबुश्य तुम्रा तो जानोए तुम्हादे प्रश्ण आमरा इती मुद्धी पेगे एची किछु प्रश्ण तो थागबई आम देर आलोचना एबं तार परश्ण परश्ण परशी तुम्हों शा रर्द टेमे एथाखके कारण ग्रामरे रह्चवरी बेशिक गोल था भ्रात परश्ण थे जिनिवी ते हमसें तुम्हां धुल्थम्हों भाटा इयं वच्विश्यक्त मैखने जिनिविखेव Song, funding and language of language to the अनेक प्रोष्ण कोई चीजिए अधिस वोईस तो वोईस बोलते जदी एडिमोल लेजिकली मारे सब्दोत पत्ति तरोफ तेके जाओ अनेक शोबाए वोईस आमरा जेही अर्थे वयवार कोरे था कि शेड़ा गौलार आवाज बा कुनो बोक्तब्बो उपस्थापोना करा ग्रमाटिकली जखोन आमरा वईस कताटाके निये आमरा आशी आवलो चनाओ इट इस अप्सिलुटली आव फंक्शनल आस्पेक्ट आफ वर्ब जड़ा इंग्लिज ग्रमारे उत्तों तों तो एसेंचियल आक्टा सेंटेंस कॉंस्ट्रक्शन एक हेत्रे आमरा छबाई जा वेरी इंपोर्टेंट रोल जाज्जन नो तोमादेर सिलबासे अंतर भुखत रोए चे एई वोईस एखोन एई जे फंक्शनल आख्पेक्ट आप वर्ब जेट आमरा बोल ला महीं बाग्थो शेटा होच्चे आमरा देखबो जे आमरा वर्ब माने काज करा बाग क्रिया ज यह एक जोन कोर्छे शेटा जिनी कोर्छेन तिनी के आशोल करता नाकी काच्टा वर्ब जेटा होच्चे तार उपोडे काच्टा इट इस एक्टेड आपन एई ताई आमरा एक्स्प्रेस कोरी ठूँ वोईस जेटा अनेक सोमाए तोमारा राइटिंग स्किले जेटा एक्टोम एप्लिकेशन तादोमा देख्चे पावे तोथमे आमी एक्टा खुप सुन्दूर एक्टोम शिम्पल एक्टा सेंटेंस सेंटेंस धोडे आमाडा अलुचनार मोद्दे धूकी और ही लगए पूड़ोफी तादोम जेटी क्रिण दूणार ओढी िक्तास्अ ग्टोमी आमाडे क्रिकेशन जेद क्टोमी एक्टोम एक्टोम् जे बनूदे Show लिक्टोमी Roz vide म at verify will de as by him. द्याखो अर्थो गटो भावे according to meaning दुट्रमद खोणो खाराक नहीं. जेटा खाराक्ता होच्छे शुराच्छे structurally. Sentence टार जे गठों टार होचे. से गठों टार मुद्दे एक्टा देख्छी जिनी सब्जेक्ट, जे सब्जेक्ट ही किन्त आश्वले काच्छता कोच्छे, शेह किन्त खेल्चे और इस अपन फुट्बॉल. परेश सिंटेंसे आमना की देख्छी ना फुट्बॉल शुट्बॉल सब्जेक्ट होच्छे. यबां जे भार्टा छिलो, शे भार्टार आगे आटा अक्षिलरी बा बी भार्ट बोशेच्छे. यबां मेन भार्टा तार पास्ट पर्ट्बॉल फर्मे चांसर्म्ध होचे. आर जे सब्जेक्ट छिलो आगे सेंटेंस में, ही, शे एक्टा अन्यो फर्म निये छे, हीम, यबां तार आगे एक्टा प्रिपोजिशन जोग होचे. यह खाने यखोन आमणा देख भो कुनो सेंटेंस हे, जे साब्जेक्ट अब दा वर्ब, जे, सेई actually the doer of the verb, actually सेई काच्टा कोचे, यबां जे object of the verb काच्टा तारुपरी होचे, तोहन आमढ़ा बोलो, जे, जे, the verb of that particular sentence is inactive voice. आज जोखन देखो जे subject, जे भर्बर आगे बोशेया चे subject, शेकिंत आच्टा काच्टा कोचे ना, जे, he is not actually the doer of the verb, शेकिंत actually receiver of the verb. शे subject होए बोशेया चे, ये बोग जे काच्टा ओरिजिनाली को जोचे से चोलेगा चोब अब्जेक्टेच जाए गाए. तोखो नामढ़ा बोलो, जे, एखने, the verb of this particular sentence is in passive voice. एखने, कि वर्बफर्म टायकें वर्षल शेकिंस एकटिप फर्में रहिए, ऑदे लोग्को राखता बे, अक्टिफ फर्मे रहा चे शेकिटा active voice, और पैसिव फिर्मे रहा चे शेकिटा पैसिव वोइस. यह पासिव भाइस्टा अम्हरा एक्टो आगे जह पासिव भाइस्टा आम्हरा तोखुन बयभवार कोरबो तुषो that the subject is been acted upon यह सब्जेक्ट आ अमनी जेटा यह लिगे चिलाम फुटबॉल इस प्लेड बाई हिम और अक्चुली काच्टागीं तो कोच्छे ही तार उपोरे काच भार्फटा इस अक्टेड अपन तो खुनी आमरा प्यासिफ भॉइसे साथ जोटा नी जेटा के बांगले आमरा बोली ब आमरा इस प्लेड बाई हाइस्कुल पोश्चिम बाउधमान ते की प्रोश्ण पाथी है छे राइट दर रूल्स आप ब्रेस प्लेड जेटा कोच्छेन शेटाई रूल्स जे सब्जेक्ट आर अबजेक्ट मूला तो भाग टाके भित्ति कोरे दुटो जोडिश इन्टाच सब्जेक्ट अबजेक्ट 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 शेगुलो अम्रा पराई जाबो, मुला तो अच्छे जिता एक्टिव वायसे जखन थाक्छे, तोखन अच्छे एजेंट हिमसेल्फ और हर्सेल्फ इस डूइंग दा जॉब आर जखन पैसिव हो जाच्छे तोखन इट इस डान बाई हीम और हर, एट अच्छे बेसिक तफार आर ए छारा आरेक्टे जिनिशामना पाच्छी, शेटा अच्छे जे एक्टू केसेर कथा एकने आशे हातो, जे पोजेशिव केस बाई नोमिनेटिव केस एब नाउनेर खेत्र कोनो चेंज होए ना, शुदू प्रोनाउनेर खेत्री किन्तु जेटा बने सब्जेक्टिव शेटा दाखा आच्छे जेटा हीटा उनार उनी हीम कोले दिनानु, एई चेंजटा ही किन्तु मुलत बाच्छा दर मुलन राख जाबे, इट्स इंपलेटिव, ओटा नाकुत्ते बाल ने किन्तु प्रोनाउने चेंजटे ना आशे, ताहले किन्तु हवे ना, एक्टा भार आखेंज जाएश्पे, एक्टा प्रोनाउने चेंज़ जाएश्पे, एई दूटा ही अच्छे मुला तो चेंजट जाएगा, objective use, objective use, objective use, a. objective use are positive. आच्छा. नहीं यहा हेटा थे कि शेम्म सर्वे shall रे तρέक्षा क्या हिक्टीव खेत्रे यह भूं प्यूप खिर्टा और भी शिवक्टीशatchet यह मुन अक्टिवे जोदी सब्जेक्ट आई थाके ताले पैसिवे शेटा हुए जाबे मी and this is vice versa subject जोदी बास झाटिवे जोदी अक्टिवे जोदी सके वी बासिवे जोदी ताके फ्योदी ईटरख इंटू इंटो it remains as U, subject योदी, अई, active योदी थाके, he, passive होई जाबे, him, active योदी थाके, she, passive होई जाबे, her, अई, active होई थाके, they, passive होई जाबे, them, personal pronouns गुलों खित्र, अमरा, एई, योखों, एई, transformation गुलों आपाई, change of pronounces, योखों आमरा, active, जार्जोन, आमी ये प्रथों sentence ता दी चला, आमजे, he plays football, हीम होई गालों, हीम होई गालों, हीम होई गालों, हीम होई गालों, एटा गालों, change of pronouns, येटा खूब इंपोटेंट सायर, एक्टो आगे, उरलेक कोरे गेलें, नेक्स्ट, जेटा आजबे, आपनी एक्टो, ओकांती की शूरु करून, श्राच्चे, change of verbs, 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 ये विशोन इंपोर्टेंट जेटा, ये active तेके passive जेते गेली, एक्कुनी अमिद्भगु शेता द्याखा बेन, प्यासिव जेते गेली, आमदर एक्टा बी वर्ब लागे, बी वर्ब लागे, बी वर्ब शाराकिन तो अम्रा कुनो दिन प्यासिव भाइस कोते पारी नहा, एजेंट थाक्तो पाले नाव थाक्तो पाले, मने, वी कट्रीज, ट्रीज आर कट्रीज, बाई आस ना बोल लो चले, एजेंट आम्रा कखोने यूस कोरी, कखोने अम्रा एजेंट प्रीज कोरी, किन्तु बीवर्ब is a must, येवार जेटा कुब इंट्रेस्टिंग ए खेत्रे जे आम्रा अनेक्षम आई auxiliary, modal auxiliary आमदर यूस करता है, येवार काके बले modal auxiliary, दरुन will, would, shall, should, may, might, ought, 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 येवार एई ought आवार ought to be होई आवे, जखोन पैसिव होच्चे, आच्छे, एगलो मूलतों को might, may, might, येवार एगलो मूलतों मादर modal auxiliary, एगलो मूलतों मादर modal auxiliary, गुला संगे एक्टा बीभर जोग होई जाच्चे, और ता शाल बी, will बी, would बी, should बी, might बी, ought to be, एई भावे आम्रा किन्तु अक्टिव तेके पैसिव होई जाच्चे, और ता सब्जेक्ट अब्जेक्ट आजच्चे, अब्जेक्ट आ सब्जेक्ट आजच्चे, संगे modal auxiliary मने एक्कुरी चार दाखावेन, अमिद्वी दाखावेन एक्कुरी, जे किछु सेंटेज, जेरम दरुन continuous trends होदी थाके, बा उन्दान नो perfect trends होदी थाके, बा perfect continuous थाके, ता होले शेखेत्र की होच्चे, शेखेत्र किन्तु ओही चेंच्च्टान मोंते किन्तु बी आस चाह आता नॉर्माली present, past, past perfect, sorry past participle, जे बाइजे participle, जे do, did, done, I do the work, the work is done by me, जे is done, the third form of the verb, एट दी एकिन्तु passive बाइज मुला तो करा होचे. सार, अमीं एक्टु अप्टन के बिरोतों प्री आमादी शौंगी टेलेफोन एक जुन रोएछे, इमूर्ते शोमोजित दाश मुषी दाबाते, के फोन कोड़ोचे बॉले सोमोजित, आमादाम बोलची, वाट इज क्वासी पैसिव, स्वासी पैसिव, स्वासी पैसिव, अच्छा, अमादेर, एक जुलो डिटेल्ड आलोचोना अमादा परेट, जे सहां एक्टु आगे बोलेछेन, सोमोजित बोलेचेन, सोमोजित अमादा है, एक दोम प्रिलिमिन्नारी क्लास नाइनेर आलोचोना आज गे आच्छी, क्वासी पैसिव, माने, इम्परेटी फ़ परेटी आजबो परोबोट्ती तक होन आमादेर, एक वासी पैसिव फोर्म आजबो आजबो, आमाने, बोलते है पाड़ी है इसेट, किंदो आमादा आलोचोना तेके एक ट्टु कानी शोरे जागे बोताले, यदू शोमादा खुबशीमीतो, आमादेर इर पोड़े अरेक अध़ एकर अर्क्रेडिश बॉला राचे, जी इस इंपल सेंटेसटेसरे केटू double-passive उसकोला जायना, जुदि युरा मेंटा सेंटेस्टेस न हाय जे इता इटा केन्टु कलेक्ट। it was ordered, the authority ordered the terrorist to banish, it was ordered to banish the terrorist, किन्ट एखरे दिक हुँ लिखे भाले, the terrorist was ordered to banish, ताहु लेके तु भूल, भूल एई अर्थे, जे double passive अमना कख्षुन, Simple Central Circuit तरी उसकोटे पारी ना, उल्ट दिगे जोदि एक्टवागा विद्वाग बोल चिले ने जे प्रेपोजिशनाल रिउस, एटा किन्थ खुव इंपोर्टेट, जोदि वाला, I know him, he is known to me, नॉर्माली वाई प्रेपोजिशन्ट आमरे उसकोडी, कितु मनेक यमन शमाय आचे जोखन आमरें कितु भाई उसकोडी ना, जोखन टू यूसकोची, I know him, he is known to me, but the cloud is, the cloud covered the sky, the sky was covered with cloud, ताहुन कितु भाई होगे ना, ताहले, एई धालने, और complex sentence कित्रो मुला राखता आवे, जोदि दूटो clause थाके, complex मने दूटो clause आचे, माझे अटा connector आचे, For example, I know that he does not know it, जो I know part, I know it किन्तु, it is known to me, I know that he does not know it, that it is not known to him, it is not known to him, I know it is known to me, that he does not know it, that it is not known to him, दूदि गे किन्तु, आमरा अलादा भावे passive कुत्ते बाद्ध होलाम, otherwise complex structure, किन्तु, दूटो clause जखनी थाक्चे, दूटो clause जेकिन्तु, आमादेर एकी जाएगाए दानाते होच्चे, आमरा किन्तु, दूदिक दियाई, आमादेर passive कुत्ती होच्टी होच्चे, एचरा imperative एर फोर्म होगे कुत्ती, आमादेर एकी जिनिशाचे, जुदि बोली finish it, ताउलावे let it be finished, एकहरें कितु, meta-dialect बोश्चे, let it be finished, publish the book, एटा आमाद दुभावे करा जाया, let the book be published, आमार करा जाया, get the book published, शेटां कुतु equally correct, तखन कितु let चारा गेटो, but don't tease a dog, you are advised not to tease a dog, you are advised, you are ordered, एक्रों कितु इंपलेटिव स्ट्रक्चर हे शौंगे ही related, और तो sentence जे application ते शेटां किन्तु change होई जाचे, आम आरेक्टा फोन ने, आम देशां का रितम लाहार होई उत्तो दिनास, करते के रितम फोन करेचे बालो, आमार पॉस्टो डालो, एक्ति बॉस्ते के पैसी बॉस्ते कोरते रहे, की कोरते हाई, आम रहे शेटा ही जाते, तुमी देखते था करीता हम, तुमी एक दम ठीक्ष्य माँ फोन करेचे, हाँ, सर प्राय लिखे फेलेचे, रूस्टो डिस्कास का रहे, आपनी पॉनुच्छा, दाखो, जो-्चेँज कोट्ते के रे किच्यू गशिक़ी नियोम तुमाधर महनते हाँ आप their आनि बॉल राकि, जे नॉमली voice change, रिक्ष्य माँ फोनली एक सीवर्गे रिकीन्त्र ofुदित तुमाधर तुमाधर ज तुमादर का। second point, interchange in the position of subject and object, number three, in the passive voice the subject becomes the agent, agent को अधर जानतावे, जाकुन शेशे चले आच्छे, बाई पर, preposition बाई पर चले आच्छे, ताकुन शेट agent होई जाच्छे, it is preceded by the preposition by, अधर लोग को राक्ताव बेटा, अच्छे, तापड कियो जाचे, the principal verb is used in past parsable form, ठीका जाचे, जाच्छे, that succeeds the B verb, it is preceded by B verb, अभा रही बोले दी जाच्छे, the form of B verb is determined by the subject, whether it is singular or plural, ठीका जाच्छे, अच्छे, subject verb agreement should be taken into consideration, जाकुन राक्तावे, जानतुन subject जाच्छेटा हो लो, तार स्वंगे कौन verb तापड जाचे, tense plays a significant role, अधे किन्तु दूटो जागा दोखल रखते हो बे, शेटा हो जाच्छे, एक्टा हो जाचे, tense, आटा हो जाचे, जाच्छे जाच्छे जाच्छे, जाच्छे, a subject verb agreement, आर मोनी राक्तावे, जाच्छे, is verb यह दर जानता है कर डा करते होuing विटल रभ रख मिइंस लातिने ऑ में एक इन बॉलुक। से में पार शेयर कोॉस्ति हो यह लास्ट बलकी जाते बी वर्पर फार्म वधे मुख़र रखता है शेटा कि ना आक्ट हुच हो चेए M, Is, Are, Where, Was, Be, Being, Been यह आट फार्ममुखर रखता है जाते ब्रेकेट जाते ब्रेकेट यह नियुट था कहो चेए तले उता प्रफर फर्म ये उस्द जाए जाए तले बॉपर फर्म वे यूज खोड़ा जाया सर इति मोधी बोडवा कोड़े शेलां उस्द देखेलिए एक टु आगे अमरा प्रोष्णों पेचेलां आमि जस्त तमाहा देर के पर पर देखा ची दाखम मी तीन टे कोलंगी को रेची एक ता उच्छे अहास Lowdown से सोफाने जयांग दिुझाँ इंप दा शूंध्य कर दा अना अव्यակों का अन ден खैंग दूजिन समयघिकिर विधुनिनग था से शाव, हिंटक देता क्त दूयों बद्हुलिके शुंद Trinity him. एबो पैसिवेट खेत्रे तार फर्म तर किड़कों होय जाच्छे एबो मारी ठिक जाओं तोमा दे स्कुलेट जराकों युनिफ़्म थाके युनिफ़्म तर देखने बुष्टे पारवो ज्फे आचा युनिफ़्म तो युनिफॉर्म तो युमुक स्कुलेट तो आमरा घ निकने वह वर्ब ता धेकले ही बुस्टे पारवो जे एलेकी active voice ना passive voice. द्याखो simple present tense से, simple present tense से जोकोन आमना active voice हे, वर्ब ता की form में थाके ना आमना use कोरी the first form of the verb. आमना एकटे एकजांपल खुडिये घुडिये आमना वा जैकाओं। जाते तुमांदे भूसते शुभीदा हुआ। जह आमोण फर एकजांपल सर्फ हमी रहकें। आमना पत हमई शुरूते इस बगभपटागर हो आमना खेल चेर घुल झाल यहां। सब्जेक्ट थार्ट पास्टेन सिंगुला ताइ प्लेस होंगे इस जो गोई चे पासीब वाइसे भार्बेर फॉन्ट की चेंज होई जाच्चे एम अथोबा इस अथोबा आर एक डिपेंड कोच्चे सब्जेक्ट की थाख्चे आम ताइज नो प्रतेक्ट अप्शन रेगेची ता संगे पास्ट पास्टेबल अग्दा वर्ग अधर शुमाइटा बड़ी कोमे काच्चे आमरा बढ़ों एक प्रोसेस राइटिंगे जाए द्नातव जाएश वर्गी तर आगे किन्तु प्र्प्रचै डवेश काच्ट आख्टा इंटरक्नेक्टर स्टेज़गे जाएट थागेच आतार अख्ता पिपेठ तर इंटरक्नेटई बढ़ों ये रिप्रम कार्भेश थाख्टा एक्टर प्रो प्रोसेस राइटियर आरटा चेट नोटिस रविट रखेत्रे मनफ अक्चुलि इस प्लाइट एक्ट्रे इस पैसिव हैस एब़ाँ ज़ा प्रोसेस रखेत्रे की की रेक्वारमेंन्स जट आमी धेखेची प्रोषण एक्टर शेज चे खेत्रा भुली रखी जे अं इंट्रदक्शन इस अं गूली अबंपलत जालना वो जे नेया है लिक मेंए आरतै जीने कोके सब्सक्राइबे दो करेंडने लिक लिकलाद तापस्पेस हें यह बहुंग लग्ख राखता वे, they have to use linkers or connectives and they should not repeat it more than twice, just for variety यह की और अरक्टर जी बोले राखता अजय क्वाक्टर इस शुत्र अमान मुना है बोले दो भालो, जे फास्स, किम्बा, next, subsequently, next, subsequently, then, lastly, last but not the least, यह रम्भा वे बेश की तु यह बालो number score, तो यह की आच्छला है खुब बेशी effective आगे. पैसिव वाइसे तो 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 लिख भी लोग को राखता है, पैसिव इन्फिनिटिव जाना है, आच्छा. हाँ, passive-infinitive होले उट रकेंद रॉंग, रकेंद अनेक्ष्णमाए एक्टर भूल भार नातागे, passive-infinitive, no, process writing हे passive voice ही लिखता हरे, पूरपरी, आर notice writing हे जे तु एक्टर official notice अमरा दिये था की, छे जने, it requires passive voice, it should be written in the passive voice. ठीका जे ताहले एई शंक्रांदो जे प्रोश्णोटा चिलो अमरे बोरों एक बड़ देखे नियों रिपोट्ट चार्ज होरी ना भी शुभार्शी नी बालिका शिक्खाल हो एथे के प्रोश्णो कोरे चिलो What are the main things we need to follow in process writing? प्रोश्णर उत्तोर गिंत आमरे इती मोध्ध ही पे गिये ची एबार बुड़ों आमरेक बड़ देखे नी जे voice change कोड़े की भावे process टामरे लिखते पारी सार इती मोध्य बोड़ वा कोड़े शुरू कोरे चान how to write a process using voice changes शेक मोईनुल होके प्रश्ण चिलो सार बोड़ वा कोड़े नेक्टी शॉंखे पे देखे नहीं वा मध्य शोमा एटा बड़ोई शॉंखिप्त होए श्चे एक मिनिट में तो बाक्त बाक्त है अमरा जे भावे तोमरा पावे आमरा जे भावे फ्रेम कोरी क्वेस्टेन तोमरा निश्च्व ही शाटा देखे चो एड़कों कीछू आउटलाइन्स थाके प्रोसेस राइटिंग है खेत्र है जेटा प्रथमे ही बोलबो शेटा होच्चे जे लेखार सोमाई तोमरा एई आउटलाइन्स गुलोके किन्तु कोनो भावे एई अब्लुक कोरे जाओना अब्लैब कोरे जाओना गो थूँ इच और फिरी आउटलाइन्स कारणा अमना जिए मांक्स था थाके टोटाल मांक्स थाके मांध्दोंभी ये खेत्रे पुड़ों मांक्स अलॉटमेंटा हीकि न्तु एई आउटलाइन्स रूपरे डिवाइट को सेपरेट सेंटेंस सेंटेंस कोड़ा तुमादर काचे एरकम भावे ठाकबे एबंग शारेरा जेटा आलोचोना कोल लेन इमात्रो जे आमरा जखन प्रोसेस राइटिंगे जाबो आमरा एप्रोच ता ही कोड़बो इन पैसिव वोईस सुधु हटो एक्टा अप्रोच ता ही कोड़बो आउ तार परे एसाइम्में धिशेव एक थागवे तोमादर जे फिनिश इटाप जे प्रिपरेशन ऑफ औरेंग जूसे खेत्रे आमरा एक्टा इंट्रुड़क्टरी सेंटेंस लिगभो इंट्रुड़क्टरी सेंटेंस के राकम होते पाड़ जे और जूस इस अवे पॉपुलर रिफ्रेशिंग जे प्रिंद्स के था घ्रीपरेंगर चैनल गृप सो छड़ी वट्री सेंटेंस च्छन होबें यह वं सिंगल सिंटेंस से कंक्लूशएं पॉइमें जे पॉइन भलो था था बिशे एकिटा की जावला पोड़ ता हुए वह एलाबोरेट कोड़ते हुए ताले यह हो लो मोटा मोटी प्रोसेस राइटिंगे राकोनों पूर्जों तो जी ब्रीफ आजके तुम्रा पेले यह बाद देखे ना आजके होम असाइनमेंट की था वह वाइस अबंग प्रोसेस राइटिंगे अच्छा आच्छा आच्छा बॉर्चा आच की तैर्णु अब मोय कोड़तेय कोडिका ओंग प्रोसेस राइटिंग अपी अज़ामा तो साइनमेंट क। इबार दादोस्रणी क्लास जामन तुमा देर बोले छी जे श्यालाई कंपेर दी तुम्रा जानो गतो शप्ते अमरे इचाप्टर नी आलोचो ना कोरे छी एबंग अई सौनेटर ओपरे आजामादे रिविशन क्लास तो गतो शप्ताई तुम्रा जारा अनुष्ठा देखे जारा देख्टे पारू नहीं जारा इती मधी पोड़े रेखे छो तादे शको लेट जो नाक टे रिकापिचुलेशन अमरा प्रोथो में एक बढ़ बढ़ूंग चाप्टर टे शुरू कोडी हीमार रिसर्क के दिये जामनुष्ठा जामनुष्ठा जारा देख्टे कि सबिस्फचेर सrickspersonet 1-17 चैकाप्स of shakspereyan sonnet, because from sonne 1-17. Shakespeare is urging his fair friend to get married to perpetuate his beauty through the offsprings or the progenies, now in sonnet 18 he is emphasising the fact that it does not matter whether you get married or not, my words will simply mortalize you. जारा बढ़ बढ़ुरे जारा और कि एक हाल एक ऑन ABOUT sonnet 1-17 Suprother बढ़न प्रुत्यकरा कृत्रन अनुजय युद्यम्रा जाई। जे इन कृत्रन 1, we find he is comparing the beauty of his fair friend to a summer's day. Now, it is really interesting to find out that the summer day is undoubtedly, it suffers a change in natural course. Sometime it is hot, sometime it is cloudy, but the fair friend, he can maintain his own beauty throughout. That means, the very first line, shall I compare the two summer's day, it is a rhetorical question, and it is a self-answered interrogation. That no, it cannot be compared. It cannot be compared. Then, he goes on saying that his friend is more lovely and more temperate, that means, he is beautiful within and without. That is why lovely and temperate, these two words, these two expressions are really very important. And in the second quarter, we find that the poet is emphasizing the same thing that the eye of heaven, that means, sun, it is a transfer, example of transfered epithet, that the eye of heaven, it shines, that means, sun shines sometimes too bright, sometimes too cloudy, but somehow or other, nature suffers a change, while the beauty of the beauty of the fair friend does not undergo any change. In the third quarter, we find the same thing, but here we find the hegemony of the poet, where he insists that his eternal lights will help the beauty of the fair friend to grow, and it will grow with time. Why? The answer is being given in the last couplet, in the epigrammatic couplet, where we find that the Solong lives this, that means, this poem, that means, the poem can immortalize the beauty of the fair friend. In short, we can say, that art, it is an immortalization of art itself, or the poet is trying to eulogize his own artistic self, creative self, and emphasizing, that it is imperative, that it will remain forever, it will live eternally. Okay. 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 How does Shakespeare immortalize his beloved in the sonnet, shall I compare thee? Sajja, how does the poet, the poet, the poet and the poet, the poet, the poet, the poet and the poet. Structurally. Structurally, I come to speak, is the poet and sometimes the poet is something that I have открыth, the poet is called. The poet is a! Yeah. Threat. यह प्रश्वन चेलो, how does Shakespeare sustentiate the title with the help of comparison? आगे दीनन असाइमेंट चेलो, how does Shakespeare sustentiate the title with the help of comparison? हाई, actually the sonet itself it begins with this rhetorical question जेता सार एक्टु आगे बोलें जेता अमादे अलोच्छो भीश्वा आस्चेयार कि next जे शालाई कंपेर दी तू सामच्छ दे शालाई कंपेर दी तू सामच्छ दे ताइड़ ताइड ताइड दा इंक्लूर्द्ट रिमाइंडर इदे तकालिं छो में खीघु परनिष भीजिश्ण मेन अस्वर्स प्राम रच और शीमए तकनो इब हो to Jegoda हो शीमिलियो आई गोच वर furnस, शीमिकम्न असब प्राम फ्रेस्वाल प्राम थो three Channel में एक र्कास रिकर्स्ट अ रिकास्वा जे एकक्नों Khan blame परिम्हेनल परिम्हें पर्षए परिम्हें जोखन परिम्हेनल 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 देए पोई प्रषणीप। गरुख अन्योट को घर सोफितिक अखरिए। next moment, next moment, he rejects it, you know, it cannot be done, you are symbolizing nature, so you surpasses your beauty, it surpasses the element of nature, summer itself is short-lived. अले लावलियाद टेमप ले शुबडो टांवान मोना है, खोब सिग्निफेकेंट करण एक्टार के, बने लाए एक्स्टरणल बेंटे एक्टार वीऊचे इंटर्नल बें लाए एक्टार से इंटरनल बेंटे, एई पके तटो बदाए माथा राका दोर करवाचा दे मंती सोगे है सब पर ना मनहिं जे तू मना एक आंसर तन मोंते आतो रेत्रोरिकल आस्पेक्स आज बे कि अरें यह प्राद सिसंगे और थे आपने आजबीन निके चेलिफोन आ रोचे इमोट मोलिका शुट्रदार भालो मॉलीका यॉख नुच अर भालो मॉलिका यॉख इस तैलिभीशने जी तोवल्यर कि मूट अल्य गार्ण मॉलिका परहे से जो के संकते हैं सम्पर के जानते चाहिचित है और एकस्प्लाशन का है कर दो मैं देखेस के सोलंगा टाला लिवस दिस पना लिवदिस पएम तो यह और अमरा आजबो मुल्लीका अमरा आजबो अलोचना अरो जे आमादे पोष्ण गुलों नी आमरा आजबो तकर बार आजबो तुम्ही खाता पेन बार जाई होग वाटेवर बी रेड़ी विद दाट करून तुम्ही खुआ हो तुम्ही जोगी खाता पे तुम्ही जोड़ी लोखो प्रियुक्ते रेड़ी खिरी युलीका उत्यार आजबो तुम्ही खिर नावादे रेरीटॉट्सथे। आजी आजी प्रोष्णों गुटा निये नी तहले बुधा है शुबी ते हाब आलो चो नाया श्ते और इट्रशेंगुपतो नवो ग्राम पिदधा पीछ हुग ली थे कि अम अधे जे प्रोष्णों पाथ येचे describe the rhetorical representations in the sonnet number 18 और था जी प्रशुंगोटा बार्बराश्चे rhetorical representation जेटो तोम रहो जानते चेचो अमी विदान तो सरे काचे चोले आश्पो अक्चुली एटा मुनराख तवे एटा अखुब vital question, rhetorical representations that means it refers to figures of speech that are used in the poem मुनराख तवे जे figures of speech बाना चे जेटा हर की आटा COVID आखे समृद्दो करे first जेटा आमा ताइटल ले चोले जाओ the title is an instance of Apooria जेटा हर्चे Fiend Uncertainty मैं there is a uncertainty and that is pretended there is a pretense therein जेटा हर्चे first the title itself तापन आमा जोले चोले आची एई जे ताइटल ताइटा जेटा case of simili. अच्छा, ताप नम्र चोई अच्छी, rough winds do shake the darling birds of me. Rough winds एकाने बाबट तोचे personification, एकाने अच्छी personification काके बौले, actually human characteristics attributed to inanimate or abstract things, एकाने मेन कोरे. Next नम्र चोई जाबो, darling birds, darling birds is a brilliant instance of transferred epithet, darling itself is an adjective and actually it is supposed to describe something else, एकाने अच्छी birds manakchhe, it refers to the freshness and exuberance of youth and summer's lease has all too shorter date, sammer's lease, एकाने अच्छी अच्छी च्छी जाबोडे, तापो राम्र च्छी जाद देखो, this is also an instance of personification, आपर आई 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 आ सन हां गोल कंपेक्षिन रफस तो सन रफस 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 रफसन नेक्स रम्रा चुलाज़ पोड़ फेर मने अक्चुली एक रखन पोड़ वे कोभी तट है उदे किंतु कांट आगे स्वाज़ाग रखता वे एक अलिटरेशन भड़ता होच्छे जे एक अच सक्सेजिव सांद हां रपीटिछ पोड़ ओस रफस राखन मने ऑंड़ फोड़ फो रफस रफसाऊब होड़ अनू रफस रफस रर्फस रफस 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 रोगवाप प्राश रफस राइड बाढरे तु आ अटकर अच्टराइड़ बेलिव वे अलिटरएड बाले आर्मी प्रटेक्ट आ अल ऐस विट ए अफुली आरी बिएज बेसेज बतले बेल्ग्रेड यह अल आ शार्स विट बी रिपीटेव रिपीटेव यूज वार्टाथ हिंदी थेक अक्टार कॉटम अने पूड़ेगा लो अटा कोविता लाइन चारू चंडर की चंचल किरने खेल रहीया जल्थल में अट इपिकल चा अर लो इजे प्लेंग आ वर्स बेंग आप देख दो आ जाब आ नो शाल देख दो वन रस्ट इन अगे दी नो दिल को रची that is a instance of kinesthetic imagery ठीका थे एखने अक्टा sense of coercion a sense of force रहे लोग चूद आयना एजे देख ब्रैग अने ब्रैग मने चे बोस्तिंग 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 डेथ अजिप इस बोस्तिंग that I can take anybody and everybody under my clause but severely it rather he fails in case of the poet's friend when in eternal lines to time thou growest it is a metaphor metaphor for grafting it is a gardening metaphor it is an instance of epigram it is a VT statement inverse short VT statement VT statement inverse VT statement inverse VT statement inverse so long lives this so long it is an instance of anaphora anaphora it is the beginning of a clause that is the same repetition of the same thing in two different lines anaphora so long lives this so long lives this it is a case of anastrophe inversion of word order inversion of word order VT statement VT statement VT statement VT statement VT statement to the effeminate beauty to the mohila修lov beauty of Earl of Pembroke visa sexualisks truth Earl of Pringbroke a portrait शेटा पोस्ता शेलो महीला शुला बेक्ट वेक्ट वह पोट्रेट छिलो तो शेटा खुब कमोनली यह छिलो अन लोग्जंदे काछे तोटाइप आपूला छिलो शेटा की तिनी रेफर कोरें और यह वेडि अन्रकवर हो देश आमीबरूंग इवारे चाव फोन ही जाई ऑर शेटा पूर थेके बाल और दिन दो शुन्द पाच्छ ओर दिन दो शाम्माबत आमादी श्युका जो बिच्चीन होए गेचे आमादी शांगी इमोर ते नाचापड़ी हाई स्कूल कोजबियार तेके रोएचे शुजीत कुमार आचार जोसर आपना के शागोतो जाने आम पियाली शाहार प्रश्णो पियाली उदाइपूर हर्दोयाल नाग अधोर्ष्व इद्डालाई फव गर्ल्स थेके प्रश्णो पाथिये चे हाउ इस पोईट्स फ्रेंड दिफ्रेंट फ्रॉम अ समर्स देग्ट आपनी जो दीख तो बालेन शुजीत सार प्रश्णों के लिटेद्ष्टा प्रश्णों कि अम्योवेच्ट दीच्ट प्रॉम् श्दुर्णो कि अनुजीत संदूर्य उर्णों के विलियम कुझस्पेर बेदेग्ट बवन्दूजीत संदूर्य। is greater than nature's beauty. अनेख बेशी बरो, पक्रितिर संदर्यो थें. We can understand this from the use of word more in the expression like more lovely and more temperate. In this second quatrain, the poet explains, William Shakespeare explains ब्याखा कुरेचेन, the beauty of nature, पक्रितिर संदर्यो, as fragile, भंगूर, temporary, खनुस्थाई, and subject to decay. The second quatrain describes how the beauty of sun is subject to accidental and silical decay. कोखनो कोखनो खोब उत्ता पे, किरोंदय आकाशेर चोख शूर्जो, यह बन प्रयोशी तार स्वनानी रंटा म्लान हुए जाए, his gold complexion dimmed. In the third quatrain, the poet differentiates the friend's beauty as permanent one. He uses expression like eternal to define it, and further immortalizes it with the expression, nor shall death break thou wondrous in his shed. In the couplet, that is, the last two lines of the poem, William Shakespeare, the poet, even immortalizes his own verse to eternalize his friend's beauty. Thus, ऐभावे, the poet not simply compares कृब सदन्भावे तूर्णा कृर्णनी, the two beauties, but actually immortalizes the beauty of his friend, which is eternal, जेटा चिरोश्थाई, and totally different, सपर्णा अलादवा प्रिथोक, from the temporal beauty of a summer's day. Thank you. How does Shakespeare present the triumph of poetry over mortality in sonnet number 18? Sir. Shakespeare celebrates the triumph of poetry of our mortality in his sonnet 18. Shakespeare, तर आठाल नम्बर sonnetे, नस्ष्वरतारुकोर अभितार जयजात्रा के, उज्जापन कुरे छेन. Time and beauty are two important themes, and beauty is subject to be decayed, or destruct in course of time. समय अबंग सुन्दर्यो, दोटी गुरुत्तुपन नभीश्य, अबं कालोच चक्रे सुन्दर्यो धन्ष हो हे जाए, ख़ए हो हे जाए. Time is presented as an enemy that will eventually rob the beauty of his friend. समय के एखाने सोत्तु हिशाबे उपस्थापना करा होे छे, परिनामे कोभिर बंधूर सुन्दर्यो हरन करे नेवे. Shakespeare knows that, केंतु William Shakespeare जानेन that the only way to defeat time as well as mortality is to create timeless art. जे एई शमय तथा नश्वरात के एक मत्र पराभुतो करते पारे, पराजीतो करते पारे, तर एक मत्र पथ होच्छे, कालातित शिल्पो शिष्टी करा. Only art can preserve the essence of his friend's beauty. कावमत्र शिल्पोई कोभिर बंधूर सुन्दर्यो शार्बस्तु के रखा कुलते पारे. By describing his beloved in verse, Shakespeare preserves and ensures that there will always be a living memory of his friend. And, कोभिताई, प्रियोतो मेरे बढ़ना कुरे, Shakespeare रेटा निश्चित पुरेछें जे, तार बंधूर जिबंतो स्थिती रोख्षीत हवे, रख्खा पावे. Thus, the triumph of poetry of our mortality is celebrated in the lines of sonnet number 18. एई भावे आठार नंबर स्थानेटे नस्षोरता उपर पोभितार बिजोय घोशित हुए छे. सार, दोनुबाद, एर्मोद दी ओधें दूर स्वांगे आमादे जोगा जोग बिच्चिनाएगे जिला, ओधें दू कीदी शौंक्राम दे प्रश्ण कोरो चुलेर, आगेट जे प्रश्ण उत्तोर सार आमादे दिये चलें सार, अपनी आमादे शौंगे थाकूँद, आमी आभिदान तो सार एकल चे चोला आशिवा अपनी सार कीचु ट्रांस्फोर्मेशन ए बोर्ड वर्क कोरेचां। हाँ, ट्रांस्फोर्मेशन टो बोले दी, प्रोथम कोदा होच्चे, प्रोथम क्वेश्चिन टो जा शाल आई कंपेर दी तो ए सामस्दे, एकाने एटा दूर अकूम दिरेक्शन थाक्ते बारे, दूर्ड दियाक्टे डिश्वे, चेंज द वोईस, जेटा की भाव एक प्रोष्णों के में कि असाटिव पोड़ा जाए, कि भावे, आई शाल नौट कंपेर, आई शाल नौट कंपेर दी तो ए समस्दे, तामने बारे, नेगेटिव होई जाच्चे, नेक्स अमना चले आजबोर, लूर्ड टू ते, बाट दाई इटरनल समर्शल नौट फे अमी अन्फेड टरम तागी उसकोटे पारी, नेक्स अचे, थाओ आट मोर लवली और टेमपरेट, चे इस अच्छे अच्छे, एकाट इग्री माने चे, एकाट दू तो एक दू तो नेक्टिव ते रहे, तो शेटा के आम रहे, पोजिटिव तो पॉसिटिव ते और टूस, एकाट इखाट रहे, एकाट रहे, अमी अन्फेड पॉसिटा कोची, तो शेट वहे, पोजिटा रहे, तो शेट प्रशनाटा देखेनी, मुझपर होसाइन, जानो के लाल शिखा शादून हाइश्कूल मूर्षिदा बाते के आम दिच्छे प्रश्ट नॉट शाल देथ ब्राग दाव वंद रस्त इन इस शेड एख्लें इस सिग्निफिकंस अफ दे लाइट अमिट सर्य काच्या मैंश्वा है एक मैं एक क्षिंटा एक्टू आगे अमादेर मस्त मस्त आई किचुटा अनिक्टा इक किचुटा कन बोलो अनिक्ताई बोले काचे लाइट वाल परसुनिफाइंग देथ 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 इस लाइट नॉट शाल देथ ब्राग दाव वंद रस्त इन इस शेड लाइट बिलिकल अलूशन अटा बीबिल तो कमपरिशन आचे जे खाने मने एटा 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 बुक आफ साम टे एटा यूज रच्छ ब्राग देखे बने वर्च 23 इस तो 4 या दो आइट थू दू प्रू एटा वस्ताओ देथ लाइट इडा लूशन जेखने ब्राग देखने गाट वीजिटीटीच डाट इन इस प्रूट बोले चेलें जेखने था वीजिटीटीच इमॉटलिटीच अबिक्टीच इचेन, इन्टु आ वेन ब्रागट, मिर्टूर गड़गो करार किछु नहीं, He has, मने, who is powerless over his friend, or the beauty of his friend. मने, एकने, अविद्भावश्यों में बोलते चाहिए, जे ओविडियान प्राइड, अविडो किन्तु मेतामोर्फोसे से इजीरिष्टा बोलाचेन, किन्तु एई जागेता जेते बारेनी, Shakespeare अरोई इजीए गाचेन, रोई नाथ बोलचेन, आजी वतो स्वत वर्षो परे, ताला स्वत वर्षो अबधी, आजीरिष्टा बोलचेन, जी ज्वती पानूष ठागे, आजीरिष्टा बोलचेन, जी जा बडिऑ जागे, येस, पास्टा पन्तु एटरिणी एटरिणी आर शेक्स्पराड बोलचेन, सो लॉंग lives humanity, on this terrestrial plane, so long lives my poem, and these sonnets are supposed to be read by people, he was quite confident. birth and death के absolute स्मोने कड़ा है अशेटा ताक्यों कॉंकर कोच चे ता मैंने there is a sense of hyperbole exaggeration मैंने यहार की चुना मैंने triumph of literature triumph of any form of art any form of art अच्के अमादे यह जे रवीशन क्लास शेटाओ इंदु शेशो लो शालाई compare दी नी आलोचो नामने शेश कोलाम ए बार तुमादे दे दुमादे आच्के रासाइन्मेंट प्रतम प्रोश्ण चे discuss sonnet no.18 as a typical Shakespearean sonnet discuss sonnet no.18 as a typical Shakespearean sonnet यह चे broad question और एसे की उतीन टे act no.8 explain what is meant by eye of heaven 2. what is meant by darling birds 3. explain what is meant by the extract every fear from fear sometimes declines बेश तावले तुम्रा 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 बांगले शिखा क्लास्ट्रों में आज दुपूर तीन चे तुमादे जोनों की थाक्चे देखिये दी आजके तुमादे आदोचनार विशाय बांगला पाबलो नेरुदार कोबितार ओनुबाद अशुखी आक जोन नव दोशुम स्रेनीर जोनों आजके ठाकबे दुपूर तीन चे आदोचनीर जोनों ठाकबे शुभार शुमखपाद धायर आमार बांगलार छातीर बधोले हाती आर की भावे तुम्रामदे प्रुष्ण बाठावे एर मोधी तुम्रा जेने गाचो ताओ एक बर मोने कोरे दिए वाट्साप पर इमेल कोड़ते पारो तुम्रा की भावे बाठावे नीजे देन नाम लिगबे, क्लास लिगबे, विशाय लिगबे स्कूल एन नाम लिगबे, लिगबे जेलान नाम तुम्रादे प्रुष्ण लिगबे, एबंग तार पोड तुम्रा आमदे वाट्साप कोड़ते पारो इनाम बरे 9748217201 एचाड़ो तुम्रा आमदे एमेल कोड़ते पारो bsclassroom2020.gmail.com दुपूर आक्टार मोंदे तुम्रादे प्रुष्ण गेंदा आमदेर पाठी एदीते हवेश उम्बारे डोनुस्ठानेर जन्न आरे चाड़ा रोचे लोगडाउने ग्लास्रूमा चेशोनी बार तुम्रा जानू आजके IC क्लास्रोय चे आसे इंगलिश साजमने रादस्वना आणिश्ए इश्वाय तेमपस्टार कोड़ाई एदीते हवेश बार तुम्रादे प्रुष्ण गेंदे